देवभुमी उत्राखन में लगातार छेरचार की घटनाई सामने आ रही हैं एक के बाद एक पहार की बेटियों के साथ छेरचार की घटनाई सामने आ रही हैं ताजा मामला टेहरी गडवाल के लमगाओं का हैं तेरीगडवाल के लमगाओं में फिर से महिला के साथ चीरचार का मामला सामने आया है पिपलोगी पुल के पास गाओं से बाजार आ रही एक सिक्षिका से दो लोगों ने चीरचार की इस्थानिया लोगों ने उनकी चम कर पिटाए भी की उसके बाद उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया गया लोगों ने इस तरह के बढ़ती घटनाओं को लेकर पुलिस के प्रती भी गुस्सा जाहिर किया और सड़क पर जाम लगा दिया आपको दादे कि प्राइवेट स्कूल में बढ़ाने वाली एक युवती स्कूल जा रही थी तबी रास्ते में दो युवकों ने उसके साथ छेड़ चार कर दी एक युवक ने चाकू तक निकाल दिया जिसके बाद युवक की वहीं से लमगाओं की तरफ भाग गई अस्थानिय लोगों को जब इस घटना का बता चला लगादार बढ़ रही छेड़ चार की घटनाओं से पहाड आए दिन असुरक्षित सा हो रहा है तस्थानिय युवकों में ऐसी घटना के प्रति घुस्सा भी हैं और पुलिस को उनके घुस्से का सामना भी करना पड़ रहा है तनाव की स्थिति को देखते हुए भारी पुलिस भैल भी बहाँ पर तैनात किया गया है संबाद 365 के लिए अमित कुसाइं की रिपोर्ट